आज की इस वीडियो में हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है find the nth term of an AP. हमें A.P गिवन है a+b का whole square comma a square plus b square comma a minus b का whole square and so on. चलिए इसका फाइंड करते हैं। Nth टर्म का हमारा फॉर्मूला होता है a plus n minus one d, आप सभी को पता होगा। और हमारा जो कॉमन डिफरेंस होता है वो होता है a two minus a one. यहाँ पर जो हमारा ए टू है वो है a square plus b square, यहाँ पर हम पुट कर देते हैं a square plus b square minus में ए वन जो है हमारा वो है a+b का होल स्क्वायर, ठीक है। A square plus b square minus a plus b का होल स्क्वायर होता है a square plus two a b plus b square. अब ब्रैकेट से बाहर जब हम इस इन सबको निकालेंगे तो फिर ये इन सब के साइन चेंज हो जाएंगे। ये हो जाएगा माइनस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी माइनस के ए स्क्वायर से प्लस का ए स्क्वायर कट जाएगा, प्लस के बी स्क्वायर से माइनस का बी स्क्वायर कट जाएगा। हमारा जो डी आ गया वो आ गया माइनस का टू ए बी। अब हमें इसकी nth टर्म फाइंड करनी है, यानी कि ये वाली। हमें इसमें ए पता है, पता है a+b का होल स्क्वायर, और हमें इसमें डी पता है, ये वाला डी कॉमन डिफरेंस हमने अभी निकाल लिया, common difference minus two a b. अब इसको हम इसमें पुट कर देते हैं। Nth टर्म हमें फाइंड करनी थी, a plus n minus one d हमारा फॉर्मूला होता है। ए की वैल्यू है a+b का whole square plus n minus one, d की वैल्यू हमें पता है minus two a b. A plus b के होल स्क्वायर को जब हम सॉल्व करेंगे ये आएगा a square plus b square plus two a b. इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे ये आएगा माइनस का two a b n plus का टू ए बी। अब यहाँ से प्लस माइनस करते हैं, a square plus b square, क्योंकि इसके साथ का कोई भी नहीं है यहाँ पे, इसलिए ऐड नहीं हुए। अब two a b two a b ये हो जाएगा फोर ए बी माइनस का टू ए बी एन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। उम्मीद है आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। क्वेश्चन समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।